नमस्कार मेरे प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि ईश्वर आपको बुराइयों से बचाए और अच्छाइयों के संपर्क में आपको रखे, आपके घर में सुख समृद्धि आए और खुशी आए। मेरे प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मंगल ग्रह के बारे में और मंगल का अष्टम भाव में फल, वो भी जीरो पॉइंट दस शून्य का क्या फल हमें मिलेगा। मेरे प्रिय दर्शकों देखिए, मंगल जब अष्टम भाव में होता है तो व्यक्ति Manglik होता है। और क्यों होता है प्रिय दर्शकों, Manglik का नाम लेते ही हर कई के मन में डर जो है भाव पैदा हो जाता है, क्योंकि Manglik का विवाह Manglik के साथ ही किया जाता है। तो प्रिय दर्शकों, जब हमारी कुंडली के अंदर पहले घर में, चौथे घर में और सप्तम घर में और अष्टम घर में और बारहवें घर में जब मंगल होता है तो व्यक्ति Manglik कहलाता है। और प्रिय दर्शकों, जब बच्चों के रिश्तों की बात आती है तो सबसे पहले वो सारी बात जब कंप्लीट हो जाती है, फाइनल हो जाती है, तो बात आती है कुंडली मिलान की। जब देखते हैं कहीं बच्चा मंगली तो नहीं है, लड़की मंगली तो नहीं है, लड़का Manglik तो नहीं है, ये सारी प्रक्रिया देखी जाती है और फिर उनका वैवाहिक जीवन देखा जाता है। तो प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मंगल ग्रह के बारे में कि अष्टम भाव में अगर मंगल हो तो क्या फल मिलता है। देखिए, सबसे पहले आपके सामने एक कुंडली है, मिथुन लगन की कुंडली है, और यहाँ पर मंगल कहाँ बैठे हैं, अष्टम भाव में जीरो पॉइंट दस डिग्री का। देखिए, यहाँ पर मंगल अपनी उच्च राशि में है, क्योंकि मंगल जो है करक मकर राशि के अंदर बैठे हुए हैं, तो ये इसकी उच्च राशि है। और शत्रु शनि मकर राशि में अष्टम कारक शनि का प्रभाव लिया हुआ है। ज्योतिष नियमों के अनुसार अगर हम देखें तो त्रिक भाव के स्वामी यदि त्रिक भाव में ही हो और उन पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि न हो तो वे अशुभ फल नहीं देते। अब सबसे पहले आप देखिए, यहाँ मंगल षष्ठ मतलब छठे भाव का स्वामी और एकादश भाव का स्वामी कहाँ बैठा है, अष्टम भाव में। त्रिक भाव का स्वामी बनता है, परंतु एकादश भाव त्रिक श्रेणी में नहीं आता, अतः यहाँ मंगल पाप स्वरूप ही फलित होता है और एकादश रोग भाव है, क्योंकि छठे भाव से छठा भाव भी है। अशुभ ग्रह का कमजोर होना ही उचित माना गया है। अब देखिए आप, यहाँ मंगल छिन्न बलि होते हुए मारक प्रभाव में नहीं होता। हाँ, रोग वे कष्ट तो जरूर देता है। जब मंगल की दशा और अंतर्दशा आती है तो जातक को अनेक कष्ट होते हैं। अब देखिए, छठे भाव में मंगल की वृश्चिक राशि है और वृश्चिक राशि का वर्चस्व गुर्दे में, गुदा क्षेत्र पर होता है। साथ ही रोगी रूप मंगल मकर राशि में भी बैठे हुए हैं। जातक के गुर्दे में कोई अनियमितता, कोई क्रियाविहीनता, पथरी आदि भी हो सकती है, पथरी के रोग हो सकते हैं। अब देखिए, गुदा क्षेत्र में संक्रमण, पाइल्स हो सकते हैं, जिनकी चिकित्सा जरूर लेनी पड़ती है। ऐसा जातक Manglik भी कहलाता है, क्योंकि जिस जातक की लगन कुंडली में मंगल और कई क्रूर ग्रह मंगल को मतलब देखते हो तो लगन भाव, द्वितीय भाव और चतुर्थ भाव और सप्तम भाव ये कष्ट योग तथा जीवन साथी को नष्ट कर देते हैं। इस योग में किसी भी जातक का भाव द्वादश भाव में होते हैं तो वह जातक Manglik कहलाता है, जिसका अभिप्राय मतलब विवाह बिना Manglik विपरीत किसी व्यक्ति से नहीं किया जाता, मतलब Manglik से ही विवाह किया जाता है। उचित तो यही है कि दोनों जातकों के समान भाव में मंगल हो, मतलब उसके भी मंगल हो और उसके भी इन भाव में मंगल हो, जो मैंने आपको बताया है, पहला घर, चौथा घर, सप्तम घर और बारहवां घर और अष्टम घर। अब देखिए, मंगल के अंश भी समान श्रेणी में हो, यहाँ दोनों के अंश 0.10 डिग्री के अधीन होने चाहिए। 10 पॉइंट अगर 20 है तो उसके अधीन होने चाहिए, 20.30 डिग्री के तो उसके अधीन होने चाहिए, तब मंगल के क्रूर गुण की पूर्णता कट जाती है। परंतु यह एक असंभव सा विचार या युक्ति है। यदि ऐसा प्रयास किया जाए तो संसार की 90% Manglik आबादी अविवाहित ही रह जाएगी, किसी का विवाह हो ही नहीं पाएगा। लोक भले के लिए ज्योतिर्विदों ने इसकी अवस्था दी है। यदि प्रतिकूल लिंगी के लगन द्वितीय और चौथे भाव और सप्तम भाव और अष्टम भाव और द्वादश भाव किसी भाव में मंगल हो और उन्हीं अंशों की श्रेणी भी असमान हो तो भी संस्कार किए जा सकते हैं, विवाहिक मतलब उनका विवाह किया जा सकता है। इससे आगे भी अवस्था दी गई है, ध्यान से सुनना। यदि किसी जातक के जिस भाव में मंगल है और यदि प्रतिकूल लिंगी उसी भाव में, मतलब उन्हीं भाव के अंदर शनि, राहु और केतु कोई भी पाप मतलब पाप ग्रह हो तो दोनों की क्रूरता मतलब कट जाती है, मतलब ये Manglik जो दोष है ये खत्म हो जाता है और विवाह संस्कार किया जा सकता है। परंतु यह तो अवश्य देख लेना चाहिए कि शनि, राहु या केतु का बल अंश बल मंगल की अपेक्षा कम नहीं होना चाहिए। जितनी मंगल का बल है उतना ही इनका भी होना चाहिए, तभी ही करना चाहिए। यहाँ मंगल जातक की आयु को भी छीन करता है। ऐसे जातक मन से चिड़चिड़े भी हो जाते हैं अगर अष्टम भाव में मंगल बैठा है। क्रोधी भी होते हैं, कुछ थोड़ा सा उत्थान मिलते ही अहंकार इन व्यक्तियों को जो है आने लगता है और वह अहंकार इन्हें झगड़ालू भी बना देता है। बात बात पे झगड़ा कर लेते हैं या ऐसे व्यक्ति मतलब जो है झगड़ा करके या किसी के साथ कुछ ऐसी चीज़ें कर कर जेल भी जा सकते हैं। ऐसे जातकों का स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं रहता, चोट इनको लगती रहती है। मित्र व दोस्तों व छोटे भाइयों से अच्छे संबंध इनके नहीं रहते, क्योंकि अष्टम में बैठे षष्ठमेश मतलब छठे भाव का स्वामी मंगल की दृष्टि एकादश भाव में चौथी पड़ रही है, अपनी मेष राशि पर है। तो जातक में निर्धनता को बढ़ती है और अष्टम दृष्टि है और तृतीय भाव पर जो छोटे भाइयों से कुटा भी करवाती है, क्योंकि अष्टम से तृतीय भाव छोटे भाई का माना जाता है, तो छोटे भाव से भी दुश्मनी या बोलचाल बंद हो जाती है। हाँ, ऐसा जातक कोई व्यापार करता है तो उसमें लाभ प्राप्ति जरूर कर लेता है। तो ऐसे व्यक्ति को क्या करना चाहिए जिनके अष्टम भाव में मंगल बैठा हो? मंगल के जाप करें, मंगल की वस्तुओं का दान कराएं। वस्तुएं मतलब लाल कपड़ा, लाल दाल, लाल मसूर की दाल, तांबे का बर्तन, गुड़ और लाल सिंदूर या लाल झंडा, लाल छतरी, मतलब ऐसी चीज़ों का दान इनको करवाते रहना चाहिए। हनुमान चालीसों का, हनुमान चालीस का पाठ भी करते रहना चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था अष्टम भाव में मंगल का फल। यदि आपके कुंडली में भी अष्टम भाव में मंगल बैठे हैं तो आप यह उपाय कर सकते हैं और जो जो मैंने बताया ये आपके साथ हो सकता है। यदि आप और कुछ जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में मंगल कहाँ बैठा है, क्या फल देगा, तो हमारे दिए गए नंबर पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, अगले वीडियो में मैं कुछ विशेष चीज़ आपको बताने वाला हूँ, तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो भी आप देख पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही और हम मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। जय भैरव बाबा।